बिस्मिल्य आपानुरहीम, असलाम लेकूम, वेलकम तो आर ओनलाइन इंग्लिश क्लास, क्लास 3, इंग्लिश ट्यूटर, ओपन जूर बुक, चैप्टर नमबर 2, पेस्ट नमबर 10, राइट डाम दर डे अंद देट, और सेकिंड चैप्टर इस दा कलर फुल काइट, फस्ट हम ग्लोस्टरी के बारे में डिस्कस करते हैं, वर्ड्स मिनिंग, नॉइस, शौर, अनप्लेजन्ट लाउड वोईस, नाहुश कवार उंशी आवाजे, शाउट, चिलाना, से सम्थिंग इन आ, वैरिल लाउड वोईस, उंशी आवाज में कुछ भी कहना, याहू, याहू, स बात के जहार करना, now I am going to read out this chapter, we translate and words really, पैसल used to live in Lahore, पैसल लाहूर में रहता था, he had two kites, उसके पास दो पतंगे थी, one kite was white, एक पतंग सफेद थी, and the other one was very colorful with a long tail, और एक दूसरी बहुत लंबी धुम के साथ रंग रंगी थी, पैसल used to like the colorful one a lot, फैसल को ज्यादा रंग वाली पतंग बहुत पसंद थी, डैडी, would you please help me, अबू क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, to fly the kite, पतंग उराने में, अबू क्या आप मेरी पतंग उराने में मदद कर सकते हैं, फैसल आस, फैसल ने पूचा, I will try, मैं कोशिश करूँ but I am not good at flying kites, लेकिन मैं अच्छी पतंग नहीं उरा सकता, his father said, उसके अबू ने कहा, now move to words meaning, live, रहना, kites, पतंगे, white, सफेर, colorful, रंग बरंगी, long, लंबी, टेर, दूम, help, मदद करना, ask, उच्छा, will, करूँगा, try, कोशिश, said, कहा, good, अच्छी Mark it here, we will read next paragraph in next video, don't forget to subscribe our channel for more videos, update, hit the bell icon, stay tuned, Allah Hafiz